अस्सलाम वालेकुम जी, welcome है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज जी मैं आपको Gur Waly chawal बनाना सिखाऊंगी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। कुछ लोगों से गुड़ ज़्यादा डल जाता है, कुछ लोगों से कम डल जाता है, मतलब उन्हें मेजरमेंट का हिसाब नहीं रहता, तो आपको मैं कंप्लीट गाइड करूँगी। तो बगैर टाइम वेस्ट किए जी Recipe शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखिए जी गुड़ लिया है मैंने तीन डली, इसको हम डली कहते हैं, तीन नहीं है तो डलियाँ कहेंगे <laughs> तो आप इसको मतलब गुड़ का पीस भी कह सकते हैं, ठीक है। तीन पीस लिए, दो ग्लास के हिसाब से इसके अंदर तीन पीस चाहेंगे और एक ग्लास इसके अंदर पानी ऐड होगा, ठीक है, यानी पानी डालेंगे। अब गुड़ और पानी को आपने अच्छे से ज़रा मिक्स कर लेना है और जी ढक्कन से कवर करेंगे और इसको तकरीबन आपने पाँच मिनट पकाना है। इससे जो है ना गुड़ मेल्ट हो जाएगा पानी में। तो जैसे ही पाँच मिनट हो जाते हैं तो इसका हम ढक्कन हटाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से इसमें थोड़ी सी झाग बन रही है। तो इस पॉइंट पे फ्लेम को आपने बिल्कुल लो कर देना है, ठीक है। लो फ्लेम पे अब आपने इसको दो से तीन मिनट सिमर होने देना है, यानी पकने देना है, ताकि जो इसका कच्चापन है ना वो ख़त्म हो जाए। तो जी तीन मिनट और पकाया तो, तो दो से तीन मिनट पकाया तो टोटल आठ मिनट इसे हमने पकाया और ज़बरदस्ती चाशनी देखिए तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए। अब इसको साइड पे रखेंगे। अब आते हैं हम अपने सेकंड स्टेप की तरफ। तो सेकंड स्टेप में एक खुला बर्तन लेंगे। मुझे कढ़ाई में बनाना पसंद है तो मैंने खुली कढ़ाई ली है। इसके अंदर जी तकरीबन तीन लीटर पानी डालेंगे हस्बे ज़रूरत और जी इसमें डालेंगे चावल। दो गिलास चावल हैं जिसको मैंने पंद्रह मिनट से बीस मिनट के तक के लिए भिगो दिया था, मतलब बीस मिनट पहले भिगो के रख दिया था। अब जितना पानी भिगोने के लिए डाला है ना वो आपने निकाल देना है। अब ये देखिए जी जो हमने पानी कढ़ाई में डाला था ये उबल गया है। ओहो उबला नहीं है, मतलब गर्म हो गया है। अब इसके अंदर डाल देंगे जी चावल। चावलों को अच्छे से साफ़ करके डालिएगा, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं करनी चाहिए, रिस्क को ज़ाया नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। तो बस अब इसको अच्छे से ज़रा एक बार चमचा हिला देंगे और अब आपने इसको जी पकने देना है ढक्कन से कवर करके। चावलों को आपने इतना पकाना है ना कि एक कनी रह जाए। जैसे बिरयानी में दो कनी चाहिए होती है, चावलों में हमें एक कनी की ज़रूरत होती है, इन चावलों में, Meethe chawal में। तो बस जी इसको मैंने इतना ही पकाया, तकरीबन दस बारह मिनट पकाया है। तो इसके बाद ये कुछ इस तरह से है, आप देख सकते हैं चावल देख के अंदाज़ा हो रहा है कि अच्छे से जो है ना पक गए हैं और इसमें एक कनी रह गई है। फ़ौरन से जी चूल्हा बंद कर लें और इसको जी छान लें, यानी स्ट्रेन कर लें। और जी अब आते हैं सबसे लास्ट स्टेप की तरफ, यानी कि थर्ड स्टेप की तरफ, जिसमें मैंने सेम वही कढ़ाई ली है, उसी के अंदर मैंने डाल दिया Oil। घी है तो बहुत अच्छी बात है, देसी घी तो है बहुत ही अच्छी बात है, हमारे पास ख़त्म हुआ हुआ है इसलिए मैंने एक चौथाई कप Oil डाला है। साथ ही इसके अंदर कुछ इलायची के दाने मैं डाल रही हूँ। तीन अदद मैंने इलायची ली है जिसको मैं इस तरह से खोल के इसके दाने डाल रही हूँ। इससे बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आती है। और ये सबसे Optional पार्ट है Dry fruits, काजू और बादाम। ये मुझे ज़रा अच्छे लग रहे थे, थोड़ी सी मैंने कहा लुक अच्छी आ जाएगी चावलों की, वैसे सादे देखने में अच्छे नहीं लगते, तो इसलिए मैंने बस इसको थोड़ा सा इसमें रोस्ट कर लिया तकरीबन बीस तीस सेकंड के लिए। साथ ही चीज़ के अंदर डाल देंगे चाशनी जो हमने बना के रखी हुई थी, ठीक है ना।
तो जब ये पकने लगेगी ना चाशनी, तो आपने इसके अंदर फ़ौरन से चावल डालने हैं, ठीक है ना। इस पॉइंट पे फ्लेम बिल्कुल हाई है, इस प्रोसेस में आपने फ्लेम को हाई रखना है, सही है। तो बस जी अब इसके अंदर जी अच्छे से चावलों को डाल के मिक्स करेंगे। और इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि मैं काफ़ी दिनों के बाद वीडियो बना रही हूँ। एक्चुअली आजकल मैं डाइटिंग कर रही हूँ, तो मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मतलब खाने पीने की चीज़ें देखूँ, और फिर ज़ाहिर बात है उसमें खानी नहीं ना होती, उसमें ज़रा डाइट करनी होती है, सब चीज़ों को आपने जो है ना छोड़ना होता है, मतलब हेल्दी डाइट पे जाना होता है। तो इसलिए मैं रिकॉर्ड वीडियोस नहीं बना रही थी, लेकिन आज फिर मैंने कहा चलो काफ़ी दिन हो गए अब वीडियो बनानी चाहिए। खैर मैं अपना डाइट प्लान आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी अगर मुझे भी फ़ायदा पहुँचा। अच्छा जी, यहाँ पे देखिए जी इसमें जितनी भी चाशनी थी ना वो अच्छे से मिक्स हो गई है, चावलों में पका ली है, चार पाँच मिनट में पक जाते हैं। अब दम देने से पहले मैंने इसमें थोड़ी सी किशमिश डाली है, ये Optional है, जो आपको पसंद है ड्राई फ्रूट बस आप वही डालें, ठीक है ना। तो अब इसको इसको बिल्कुल हल्की आंच पे, सबको पता है किस पे दम देते हैं। तो जी अब चावलों को जी दम आ चुका है, माशाल्लाह से धुएँ उठ रहे हैं और ज़बरदस्त से हमारे Gur waly chawal तैयार हैं। अब आप चेक करें कि माशाल्लाह कितने खिले खिले चावल बने हैं, हर दाना चावल का अलहदा अलहदा है। यहाँ पे वीडियो की स्पीड मैंने तेज़ कर दी है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आपका टाइम ज़ाया ना हो। तो अब जी बस चावलों को हम कर लेंगे डिश आउट। माशाल्लाह से फ़ाइनल लुक चेक कीजिए हमारे चावलों की। Gur waale chawal तकरीबन मेरे ख्याल से देसी फैमिलीज़, हमारी फैमिलीज़ में सभी को पसंद होते हैं। बहुत कम लोग होंगे जिन्हें ना पसंद हो, क्योंकि बहुत मज़ेदार और हेल्दी है। चीनी का इस्तेमाल नहीं है इसमें, इसमें नेचुरल शुगर होती है गुड़ में, और गुड़ के फ़वाइद से मेरे ख्याल से हर कोई वाकिफ़ है। खैर बातचीत बातें बातें तो बहुत हो गई। अब इंशाल्लाह जी आप लोगों ने Recipe ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे इसका फ़ीडबैक भी लाजमी देना है। मुझे कमेंट्स आते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।